हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम आपके साथ जो चर्चा कर रहे हैं ये मंथली लव राशिफल के ऊपर चर्चा है और ये मंथली लव राशिफल नवंबर 2023 का है। तो साथियों, इस मंथली लव राशिफल की बात जब चल रही है आपके साथ, तो ये भी बताना चाहेंगे कि ये पूर्ण रूप से लगन राशि पर आधारित है कार्यक्रम, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। और इसके अतिरिक्त आज जो हम इस कार्यक्रम के दौरान जिन हमारे मित्रों से बात करेंगे वो हैं कन्या लगन राशि के जातक, यानी कि जिनका विर्गो असेंडेंट बनता है, उनके विषय में जानेंगे, बात करेंगे। और अब क्योंकि बात राशिफल की हो रही है, वो भी लव राशिफल की हो रही है, तो अब कन्या लगन राशि के जातकों के लिए बात करने जा रहे हैं। तो बताना चाहेंगे कि देखिए, जब राशिफल की बात होती है तो सीधा सीधा अगर राशिफल की बात करें और ग्रहों की बात ना करें तो ये भी एक तरीके से इनकम्प्लीट डिस्कशन हुई। तो यहाँ पर क्या है कि जो भी रिजल्ट्स मिलते हैं हमको अपने जीवन में, हम हमेशा ये बात कहा करते हैं कि वो सब ग्रहों के आधार पर मिलते हैं, क्योंकि पूरा जीवन हमारा, हर व्यक्ति का, जीव जंतु जो भी हैं धरती पर, वो सब इन नौ ग्रहों के द्वारा संचालित होते हैं, इन्हीं के नियंत्रण में है। और जैसे ये चाहते हैं वैसे ही होता है जीवन में। हम लोग तो एक पपेट हैं, कठपुतली हैं। तो साथियों, अब नवंबर 2023 में जो ग्रहों की स्थिति बनेगी उसी के आधार पर जो रिजल्ट्स मिलेंगे उसी से ये डिसाइड होगा कि आपकी जो ये लव लाइफ है या मैरिड लाइफ है किस दिशा में जाएगी या कैसे हालात रहेंगे, कितना ग्रहों का सहयोग आपको मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, बताना चाहूँगा आपको कि पिछले काफ़ी लंबे समय से ग्रहों की स्थिति काफ़ी प्रतिकूल चल रही थी और कुछ ग्रहों के कारण कुछ अशुभ योगों का भी निर्माण हो रहा था, जिसकी वजह से सभी को ही, जातकों को, सभी लोगों को कुछ अशुभ परिणाम भी प्राप्त हो रहे थे या उनको फेस करना पड़ रहा था जातकों को, सभी को, कोई भी हो, चाहे मैं ही क्यों ना हूँ, कोई भी हो, मैं सभी की बात कर रहा हूँ। लेकिन अब ग्रहों की स्थिति में धीरे धीरे सुधार हो रहा है और कुछ ग्रहों की स्थिति में तो इस माह सुधार होगा नवंबर में, कुछ इस माह के अंत में जाके होगा और जो एक आध बचेंगे ग्रह उनकी स्थिति में अगले माह के आरंभ में सुधार हो जाएगा। ऐसी जो स्थिति दिखती है ग्रहों की, उसके आधार पर ये बात हम बता पा रहे हैं आपको। तो चलिए, अच्छा है, अगर सुधार हो रहा है तो रिजल्ट्स भी अच्छे ही आएंगे, ऐसा हम मानते हैं। अब क्योंकि रिजल्ट्स अच्छे आएंगे तो जीवन में व्यक्ति खुश रहता है जब उसको अच्छी चीज़ें मिलती हैं, अच्छा परिणाम आता है। तो तो साथियों, अब क्योंकि ये लव राशिफल है मंथली, तो इसमें फाइव पॉइंट्स को लेकर के डिस्कशन आपके साथ करेंगे, जिसमें कि नंबर वन तो है सिंगल जातक। जो हमारे सिंगल जातक हैं उनकी लव लाइफ, उनके जीवन में अगर पहले कोई मित्र नहीं था तो अब क्या बन पाएगा इस नवंबर के महीने में, या आपने कोई मन में अगर सोचा है या किसी को पसंद करना शुरू कर दिया है तो क्या बातें आगे चल पाएंगी आपके अकॉर्डिंग, या अभी उनमें कुछ समय लगेगा या उसमें अभी कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, ये सब बात करेंगे आपसे। और अगर सक्सेस होंगे तो कितने होंगे और कब होंगे, आगे बताएंगे कि भाई अगर आपका कहीं अफेयर चल रहा है, लव अफेयर, या फिर आप लिव इन रिलेशनशिप में हैं, तो नेचुरल है कि अब सब कुछ चीज़ अगर आपके बीच में ठीक चल रही हैं तो फिर शादी विवाह की भी बात की प्लानिंग की जाती है। तो शादी विवाह का योग है या नहीं है? तो शादी विवाह का योग नहीं है, पहली बात तो ये बता दें। किसी भी जो कन्या लगन के हमारे जातक हैं, चाहे वो सिंगल हैं या जिनका अफेयर चल रहा है, किसी के भी मैरिज का योग नहीं है। और पॉइंट नंबर थ्री ये है कि भाई अगर आप मैरिड कपल्स हैं तो आपकी लाइफ कैसी जाएगी, मैरिड लाइफ। पॉइंट नंबर फोर ये कि भाई आपका जो अफेयर है कहीं अगर चल रहा है तो आप जानना चाहेंगे कि november 2023 में आप कितना एंजॉय कर पाएंगे अपनी उस रिलेशनशिप को जिसका नाम है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स। और पॉइंट नंबर फाइव रहेगा कि आप किसी कारण नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में चल रहे हैं और अब आगे अगर दोबारा आप चाहते हैं कि वो जो आपकी संबंध है, जो रिलेशन है, उसका रिवाइवल चाहते हैं, उन्हीं के साथ चाहते हैं कि संबंध पहले जैसे कायम हो, तो क्या ग्रह आपके इस बात के लिए आपको सपोर्ट कर रहे हैं कि या अभी इसमें भी टाइम लगेगा। तो साथियों, सबसे पहले आइए जो सिंगल जातक हैं कन्या लगन राशि के, उनके विषय में बता दें। तो मैं बहुत जो देख पा रहा हूँ यहाँ ग्रहों की स्थिति, उसके आधार पर कह मैं कह सकता हूँ कि आप कन्या लगन राशि के जो सिंगल जातक हैं ना, आप अपने माइंड से कम, अपना दिमाग कम लगाते हैं और दूसरों के दिमाग से ज़्यादा चलते हैं। ये एक तरीके से मैं अगर ये कहूँ कि ये आपका माइनस पॉइंट है तो गलत नहीं होगा। भगवान ने हमको भी, हर व्यक्ति को बुद्धि दी है, आप अपनी भी तो माइंड अप्लाई कर सकते हैं, अपना दिमाग लगाइए। दूसरों के कहने में आके दूसरा हो सकता है आपको कुछ गलत सलाह दे दे और आप परेशानी में फंस जाएं, मुश्किल में आ जाएं। और हम ये देख रहे हैं कि ग्रहों की स्थिति जो है वो यही इशारा कर रही है कि आप अपना दिमाग कम, दूसरों का दिमाग के हिसाब से ज़्यादा चलना पसंद करते हैं। अब मान लीजिए अगर आप किसी को पसंद भी कर रहे हैं या किसी को आप चाहने लगे हैं और आगे क्या करना है, कैसे बात करनी है, कैसे मिलना है, क्या बोलना है उसको, अब ये भी अगर दूसरे ही समझाएंगे आपको और वही फिर आप अप्लाई करेंगे तो तो काफ़ी गड़बड़ हो सकती है।
आपके केस में आप कहेंगे कि साहब मुझे इतनी समझ नहीं है या मुझे दिमाग में ये चीज़ें नहीं आती हैं, तो भाई खाने पीने की भी तो भूख लगती है ना, तो इसी तरीके से तब आप भोजन की इच्छा होती है ना खाने की, जब भूख लगती है, तो इसी तरीके से ही है जब आप किसी को चाहने लगे हैं तो अब किस तरीके से आपको प्रपोज़ करना है, अपने आप को कैसे प्रेजेंट करना है, क्या बात करनी है, ये आपको अपना दिमाग अप्लाई करना होगा। तो एक तो दूसरों के कहे में आकर के आप कि भाई दूसरा मुझे गाइड करेगा तभी मैं कुछ एक्शन लूँगा या लूँगी, वो चीज़ आप सबसे पहले तो आपको ये छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि अगर ऐसा आप कर रहे हैं तो आप, मुझे नहीं लगता कि आप सक्सेस होंगे या आगे बढ़ पाएंगे। अभी उसमें फिर गड़बड़ लगती है और समय भी ज़्यादा लगेगा। तो यहाँ पर सिंगल जातकों को सबसे पहले यही है कि अपना माइंड आपको अप्लाई करना चाहिए। और <clears throat> हालांकि जो वेल विशर हैं आपके, जिनसे आप सलाह ले रहे हैं, वो अपनी तरफ से अच्छी सलाह दे रहे हैं, देंगे, लेकिन उससे कुछ ज़्यादा बेटर आप भी सोच सकते हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ, ऐसा थोड़ी है कि वही अच्छा जानते हैं जो बताएंगे आपको, उनसे बेहतर आप भी कुछ कर सकते हैं, सोच सकते हैं। तो वो करें आप कोशिश, तब कुछ बात बन सकती है। और ये चीज़ें अपने तक रखें, अपने मित्रों के साथ या किसी के साथ शेयर ज़्यादा नहीं करनी चाहिए ऐसी बातें। आप अपने माइंड से चलें, अपने दिमाग से चलें। उसमें क्या होता है, ऐसी चीज़ें फिर समाज में फैलती हैं फैलती हैं तो फिर वो उसका लोग गलत मतलब निकालते हैं, गलत मतलब निकालते हैं तो लोग बात क्या की क्या होती है। खैर आगे बात करते हैं पॉइंट नंबर टू के अगर आप पहले से लिव इन रिलेशनशिप में हैं तो क्या ये रिलेशनशिप आपकी जो है इसका आप एंजॉय करेंगे या सिर्फ नॉर्मल वे में ही रहेगी, कैसे हालात रहेंगे, कैसे नहीं रहेंगे। साथियों आपसे बताना चाहते हैं कि देखिए ये जो पूरा महीना है, लगभग लगभग पूरा महीना मैं आप हैं रहेंगे तो बहुत ज़्यादा रोमांटिक, बहुत ज़्यादा रोमांटिक मूड में रहेंगे, लेकिन इस इतना रोमांटिक भी नहीं होना चाहिए कि आप इतने ज़रूरत से ज़्यादा रोमांटिक हो जाएं कि आप कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाएं, मतलब कुछ भी किसी भी एक लिमिट भी क्रॉस कर जाएं, तो वो काम नहीं होना चाहिए, वो गलत है। उसमें तो फिर आपकी अपनी पोजीशन भी ऑकवर्ड हो सकती है। आपको कुछ ऐसा कोई अगर आपने कृत्य कर दिया, कोई ऐसी बात कर दी, तो उसके लिए आपको भी शर्मिंदगी उठानी पड़ सकती है। और यहाँ पर कुछ ग्रह जो हैं अभी ऐसा ही इशारा कर रहे हैं। मैंने कहा था ना कि ग्रहों की स्थिति कुछ महीने के अंत में भी जाके सुधार होगा कुछ ग्रहों का। अब जो ग्रह का महीने के अंत में जाके सुधार होना है तो वो महीना, वो ग्रह तो पूरे महीने आपको ऐसे ही उकसाएगा, यही काम करेगा कि आप कोई भी ऐसा गलत कृत्य करें, रोमांस से प्रभावित होकर अपने रोमांस के उसमें आकर के इतने रोमांटिक होकर के कि आप यही भूल जाएं कि भाई मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ, तो उसमें तो फिर सामाजिक तौर पर और फिर पारिवारिक तौर पर भी आपको शर्मिंदगी उठानी पड़ सकती है। आपके परिजनों के द्वारा आपको अपने परिजनों का क्रोध भी झेलना पड़ सकता है। तो बहुत संभल के, बहुत सावधानी से जो भी करें तो वो काम ना करें कि जिसकी समाज में निंदा हो, सामाजिक समाज उसकी निंदा करे, वो काम आप ऐसा कृत्य कोई ना कर दें। उससे आपको मैं बार बार यही कहूँगा, सचेत करना चाहता हूँ, सावधान करूँगा। रोमांटिक होना बुरा बात नहीं है, लेकिन सारी चीज़ें एक लिमिट के अंदर होनी चाहिए। तो साथियों, शादी का तो हमने पहले ही कहा कि कोई योग है नहीं, और अब आगे, अब आप समझदार हैं, मैंने काफ़ी खोल करके बात की है, आप समझ गए होंगे क्या कहना चाहते हैं हम ग्रहों के आधार पर जो ग्रह संकेत दे रहे हैं इस महीने। और <clears throat> इसके अतिरिक्त अब बात करते हैं कि भाई वैवाहिक संबंधों के विषय में कि वैवाहिक संबंध कैसे रहेंगे। देखिए साथियों, वैवाहिक संबंधों की जहाँ तक बात है, वैवाहिक संबंधों में तो थोड़ा सा ऊपर नीचे रहेगा। अगर आप विवाहित हैं तो थोड़ा कभी बहुत अच्छे तरीके से आप एक दूसरे के साथ एक तरीके से कहीं घूमने जाएंगे, एंजॉय करेंगे बाहर जा कर के, और पता चला कि आए कुछ समय के बाद घर में आप में हीटेड आर्गूमेंट्स हो रहे हैं, इस तरीके का रहेगा। जल्दी माहौल ऐसा लगेगा, वातावरण ऐसा बन जाएगा कि पता नहीं आप कितने खुश हैं एक दूसरे से, और कुछ समय के बाद देखेंगे तो ऐसा पता लगेगा कि भाई पता नहीं जाने कितने परेशान हैं आप एक दूसरे से। कुछ इस तरीके की लाइफ है नवंबर में आपकी मैरिड लाइफ। और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की अगर हम बात करें कि भाई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कैसे रहेंगे आपके, साथियों मैं बताना चाहता हूं कि अगर आप शादीशुदा हैं और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर आपके हैं कहीं, और आप ये कहते हैं कि भाई हमारे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहे हैं, हमें ये बताया जाए कि november 2023 हमारे लिए कैसा रहेगा, तो मैं आपसे बताना चाहता हूं कि november 2023 में बिल्कुल अंत में जा कर के आप अपनी इस रिलेशनशिप को एंजॉय भरपूर तरीके से करेंगे, जहां पर भी आपका रिलेशन है। यानी कि 29 बिल्कुल नवंबर ऑनवर्ड्स, वही अगला महीना आ गया, नवंबर का महीना तो एक तरीके से निकल गया, तो इसमें तो आप कुछ बहुत ज़्यादा नहीं कर पाएंगे, लेकिन जो आने वाला समय महीने का अंत में जा कर के चीज़ें आपके फेवर में आएंगी और आप उसको एंजॉय करेंगे। Point number five, no contact situation. अगर आप चल रहे हैं साथियों, आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप वाकई नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में पहुंच चुके हैं तो देखिए, पहली बात तो ये है कि आप कोई भी स्टेप लें उससे पहले तो आप ये तो देखें कि अभी जो सामने वाला है क्या वो भी अभी इस मूड में है कि आपसे बात करे या ना करे। अब क्या पता वो बात करने के मूड में ही नहीं है, या वो आपके बारे में सोचना पसंद ही नहीं करते, बात करना तो बहुत दूर की बात हो गई।
कि आपके बीच में कुछ ऐसा हुआ है कि वो अब आपके विषय में सोचना भी पसंद नहीं करते। अब जो हुआ है वो तो आप जानते हैं बेहतर, लेकिन ग्रह जो कह रहे हैं हम तो वो बोल रहे हैं कि यहाँ पे अभी तो हालात ऐसे हैं कि ये भी समस्या है कि अभी वो तो पहले इस बात के लिए तैयार हों मेंटली कि चलो भाई अगर उधर से कुछ मैसेज आएगा या कोई ऐसी बात होगी तो देखेंगे फिर क्या करना है क्या नहीं करना। तो यहाँ पर क्या है कि और परिस्थितियाँ बड़ी जल्दी जल्दी बदलेंगी। कभी आपको कहीं से कुछ इस तरीके का क्लू मिलेगा, कुछ ऐसा इंफॉर्मेशन मिलेगी कि साहब सब कुछ ठीक है, बस अब आप आगे बढ़ें। लेकिन जब आप आगे बढ़े तो पता चला कि कुछ भी ठीक नहीं है। तो ये कुछ ऐसी स्थिति बन रही है। और अभी हालात आप कन्या लगन राशि के जो हमारे जातक हैं, हालांकि आप तो काफ़ी आपके अंदर तो ये चीज़ें रहेंगी कि आप जितना जल्दी उनके पास जा सकें, मिलें, बात करें, सब कुछ करें, लेकिन ये पॉसिबल है नहीं। इसमें आपको सक्सेस मिल जाए इसके चांसेस बहुत नेग्लिजिबल हैं। तो अभी वेट एंड वॉच बस ये करिए, और जैसे जैसे ग्रहों की स्थिति में सुधार आ रहा है वैसे वैसे आगे आगे चीज़ें होंगी, अच्छी होंगी, और लेकिन इसमें समय लगेगा। तो समय का थोड़ा इंतज़ार करें और थोड़ा सा धैर्य रखना है, संयम रखना है। ऐसी चीज़ों में वक्त लगता है, एक दिन में ये चीज़ें सॉल्व नहीं होती, महीने में नहीं होती, इनमें बहुत बहुत टाइम लग जाता है। तो साथियों, ये था आप हमारे जो कन्या लगन राशि के मित्र हैं उनका मंथली love rashifal नवंबर 2023 का। आपको अच्छा लगा, पसंद आया तो इसको लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करेंगे तो दूसरे लोग भी इसका लाभ ज़रूर ले पाएंगे। और आप अगर ये चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी पर बनेंगे वे सब नोटिफिकेशंस के साथ सीधे आप तक पहुंच पाएँ, तो उसके लिए बेल आइकन को आपको दबाना होगा। तो साथियों, अब इसी के साथ अब हम अपने इस कार्यक्रम का समापन करना चाहेंगे और अपने आप सभी मित्रों से इजाज़त लेना चाहेंगे और अपनी वाणी को विराम देंगे। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।